हेलो दोस्तों, वेलकम बैक. आज की मूवी के बारे में इतना ही बताऊंगा कि पैसा वसूल मूवी है। इसमें हर पल सस्पेंस बढ़ता जाता है और एंड में जो ट्विस्ट दिया है वो तो कमाल का है। तो चलो एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। एलेक्स एक पुलिस डिटेक्टिव है। वो कियारा से प्यार करता है जो एक बुटीक चलाती है। न जाने कियारा में वह क्या बात है जो एलेक्स को हमेशा उसकी तरफ खींचती रहती है। जब भी वो उसे देखता है उसे ऐसा लगता है कि वह पहले भी उससे मिल चुका है। कियारा को एलेक्स के प्यार पे शक तो नहीं, मगर जब एलेक्स नींद में होता है तो वह किसी और का नाम लेता है। कियारा को लगता है कि अगर एलेक्स उस किसी से सच्चा प्यार करता है तो उसे वहां लौट जाना चाहिए और शायद इसीलिए वह एलेक्स से शादी करने से टाल रही है। एलेक्स के पास्ट में ऐसा कुछ हुआ है जिससे वह हमेशा डिस्टर्ब रहता है। तो ऐसे में एक दिन उसे जैकलिन का फोन आता है कि किसी का मर्डर हुआ है। इंस्पेक्टर जैकलिन पुलिस डिपार्टमेंट में एलेक्स की कलीग है और अंदर से कहीं वह एलेक्स को चाहती भी है, मगर एलेक्स उसे सिर्फ अपना दोस्त समझता है। तो एलेक्स क्राइम सीन पे पहुंच जाता है। मर्डर बेनी नाम के एक शख्स का हुआ है जो काफी पैसे वाला है। उसकी खुद की जिम है। मर्डर बहुत ब्रूटली किया गया है। बेनी को 20 बार चाकू से भोंका गया है। जैकलिन को क्राइम सीन पे एक कैमरा भी मिलता है। फोरेंसिक एक्सपर्ट्स को बेनी की नाखूनों में किसी के बाल और खून मिलता है। बेनी के फोन पे लास्ट कॉल उसकी गर्लफ्रेंड डोना का है जो बेनी की मौत के 15 मिनट पहले किया गया था। बेनी ने अपनी जिम उसके मौत के बाद इसी डोना के नाम की है। तो अब एलेक्स डोना से पूछताछ करने उसके नाइट क्लब पहुंचता है, मगर डोना बहुत कूल है। उसे बेनी की मौत का कोई गम नहीं। डोना एलेक्स को बताती है कि जब बेनी का मर्डर हुआ तब वह घर में थी। वह बताती है कि बेनी गंदा और रूड इंसान था, मगर बेनी को मारने की उसके पास कोई वजह नहीं थी। वह बेनी से बिल्कुल प्यार नहीं करती थी, मगर वह उसकी गर्लफ्रेंड इसीलिए बनी रही क्योंकि वह पैसे वाला था। एलेक्स का सीनियर गेविन चाहता है कि एलेक्स किसी तरह डोना के बाल का सैंपल ले। तभी फोरेंसिक लैब से फोन आता है कि बेनी के नाखूनों में पाए गए बाल और ब्लड किसी मर्द के है, औरत के नहीं, और blood group A B positive है जो डोना का नहीं है। बेनी का ब्लड ग्रुप ओ पॉजिटिव है। तो अब गेविन को लगता है कि बेनी मर्दों के साथ संबंध रखता था। दूसरे दिन जैकलिन क्राइम सीन पे जाती है। क्राइम सीन पे ढेर सारा खून देख के जैकलिन इसी नतीजे पे पहुंचती है कि जिस किसी ने बेनी को मारा है वह जरूर उसे बेइंतहा नफरत करता होगा और कहीं ना कहीं दोनों एक दूसरे को अच्छी तरह जानते होंगे। उसे कबोर्ड के नीचे सिगरेट का टुकड़ा मिलता है। यहाँ एलेक्स पूछताछ करने बेनी के बेस्ट फ्रेंड जैक के पास पहुंच जाता है जो बेनी का मैनेजर भी है। वह भी एलेक्स से यही कहता है कि जब बेनी का मर्डर हुआ तब वह घर में था। एलेक्स उसे बेनी के कैमरा में क्लिक की हुई फोटोज दिखा के पूछता है कि क्या उसके और बेनी के बीच शारीरिक संबंध थे। वो फोटो देख के जैक खुद पे गुस्सा होता है और जवाब दे नहीं पाता। तभी एलेक्स उसके शर्ट पे पड़ा उसका बाल उठाता है और फोरेंसिक लैब भेजता है, जिससे जैक डिस्टर्ब होता है।
जैक का ब्लड ग्रुप भी ए बी पॉजिटिव है। तो अब गेविन को जैक पे शक होता है, मगर जैक के पास बेनी को इस तरह मारने की कोई वजह नहीं है। यहाँ जैकलिन को मिले हुए सिगरेट के टुकड़े पे लिपस्टिक पाई गई है, मगर मर्डर का सस्पेक्ट औरत नहीं कोई मर्द है, जिससे गेविन कंफ्यूज है। यहाँ एलेक्स को डर लग रहा है कि कहीं कियारा उसे छोड़ के ना चली जाए, मगर जब वह उसके पास होता है तो उसे किसी की याद सताती है जो उसके पास से जुड़ी हुई है। तो अब एलेक्स अपनी उस पुरानी जगह चला जाता है। वहां उसकी मुलाकात सुजान से होती है जो उसकी बचपन की दोस्त है। दस साल बाद दोनों एक दूसरे को मिल रहे हैं। सुजान की छोटी लड़की को देख के वह सरप्राइज होता है। सुजान एलेक्स से कहती है कि उसका भाई सिमोन पिछले कई सालों से गायब है, तो वह उसे ढूंढे। यहाँ पुलिस चीफ सब पे भड़के हुए हैं कि एक हफ्ता हुआ मगर कोई सस्पेक्ट उनके हाथ नहीं लगा, केस में कोई इम्प्रूवमेंट नहीं है। यहाँ एक दिन एलेक्स के घर उसके सामान में एक फोटो देख के कियारा चौंक जाती है। एलेक्स उसे बताता है कि वह सुजान है और सुजान का भाई सिमोन है, दोनों उसके बचपन के दोस्त है। सिमोन कुछ सालों से गायब है, वह कहाँ है किसी को पता नहीं। एलेक्स पुलिस होने के बावजूद अपने दोस्त सिमोन को ढूंढना नहीं चाहता, जिसके पीछे कोई वजह है। एलेक्स का जवाब सुन के कियारा सैड हो जाती है। रात को एलेक्स के घर से जब कियारा चली जाती है तो हमें दिखाई देता है कि सुजान उन पे नजर रखे हुए है। दूसरी ओर बेनी की मौत के बाद उसकी गर्लफ्रेंड डोना ने जैक से संबंध जोड़ लिए हैं, जिससे पुलिस का जैक के ऊपर शक बढ़ जाता है। तो अब पुलिस इंट्रोगेशन के लिए जैक को पुलिस स्टेशन ले आती है। जैक एलेक्स को बताता है कि बेनी उसका आर्मी के वक्त से फ्रेंड था, उन दोनों के बीच आर्मी के वक्त रिलेशंस थे। तभी इंट्रोगेशन के दरमियान जैकलिन आके बताती है कि फोरेंसिक रिपोर्ट से पता चला है बेनी के नाखूनों में मिले बाल और ब्लड जैक से मैच नहीं करते। जैकलिन चीफ को बताती है कि सिगरेट पे मिले लिपस्टिक के डीएनए डोना से मैच नहीं करते। तभी एलेक्स का असिस्टेंट बताता है कि मौत के पहले बेनी आर्मी के अपने पुराने दोस्तों से मिला था। यहाँ स्विमिंग पूल के वॉशरूम में एक अनजान शख्स जैक को बुरी तरह चाकू से काट के मार देता है। अब सस्पेक्ट का ही मर्डर हो जाने से पुलिस में खलबली मच जाती है। अब शक की सुइया फिर से डोना की तरफ जाती है। क्राइम सीन पे किलर के कोई फिंगरप्रिंट्स या निशान नहीं मिलते। एलेक्स और गेविन को लगता है कि यह मामला बेनी और जैक के पास से जुड़ा हुआ है। आर्मी के रिकॉर्ड से उन्हें पता चलता है कि उस वक्त तीन आर्मी ऑफिसर्स की किसी वजह से ट्रांसफर की गई थी, जिसमें एक है बेनी, दूसरा है जैक और तीसरा है जिमी। गेविन समझ नहीं पाता जब आर्मी की सर्विस से उन्हें एक महीने बाद डिस्चार्ज मिलने वाला था तो सडनली उन्हें ट्रांसफर क्यों किया गया। तो अब एलेक्स बचे हुए तीसरे जिमी की पूछताछ करने की सोचता है। स्विमिंग पूल के सीसीटीवी से बस इतना ही पता चलता है कि किसी नकाबपोश ने जैक को मारा है, जो बॉडी स्ट्रक्चर से डोना नहीं लग रहा। यहाँ एक दिन सुजान एलेक्स से मिलती है और उससे पूछती है कि क्या उसने सिमोन के बारे में कुछ छानबीन की। एलेक्स उसे बताता है कि वह सिमोन को ढूंढना नहीं चाहता। सुजान समझ नहीं पाती सिमाॅन एलेक्स का बचपन का बेस्ट फ्रेंड होने के बावजूद वो उसे क्यों ढूंढना नहीं चाहता? जब सारी दुनिया सिमाॅन को टॉर्चर करती थी तब वह एलेक्स ही था जो उसे बचाने आता था। सिमाॅन की यादों से डिस्टर्ब होकर एलेक्स कियारा को शादी के लिए प्रपोज करता है। यहाँ पुलिस की मीटिंग में जैकलिन बताती है कि जैक का मर्डर जिस चाकू जैसी चीज से किया गया वह दरअसल चाकू नहीं बल्कि एक बड़ी कैंची है। वो बताती है कि जैक जब आर्मी में सर्विस करता था उस वक्त आर्मी में एक एक्सीडेंट हुआ था जिसकी वजह से जैक, बेनी और जिमी को दूसरी जगह ट्रांसफर किया गया। एक पागल आर्मी ट्रेनी ने खुद पे गोली चलाई थी जिसका आरोप इन तीनों पे रखा गया था। स्क्रीन पे उस आदमी का फोटो देख के एलेक्स पूरी तरह शॉक हो जाता है क्योंकि वह पागल कोई और नहीं बल्कि सिमाॅन है। अब डिस्टर्ब एलेक्स सुजान के पास पहुंच जाता है और उससे पूछता है कि आर्मी में सिमाॅन के साथ ऐसा क्या हुआ कि उसने सुसाइड करने की कोशिश की और अब उसके दो आर्मी कलीग का मर्डर भी हुआ है। एलेक्स की बातों से पता चलता है कि वह सिमाॅन की यादों से पीछा छुड़ाना चाहता है। उसके फ्लैशबैक में वह लड़की जैसे दिखने वाला बच्चा दरअसल सिमाॅन था। हाई स्कूल में बाकी स्टूडेंट्स सिमाॅन को बुली करते थे तो एलेक्स सिमाॅन के लिए उनसे लड़ पड़ता था। एलेक्स का अपने लिए लड़ना सिमाॅन को अच्छा लगता था, मगर एक दिन एलेक्स सिमाॅन के इस डरपोक स्वभाव से तंग आ गया और उसने सिमाॅन से कहा कि वो उसे प्रोटेक्ट करते करते तंग आ गया है, तो अब उसे मर्द बनना चाहिए, दुनिया का सामना करना सीखना चाहिए। किसी बात को लेकर वो यही चाहता था कि सिमाॅन उसकी जिंदगी से हमेशा के लिए चला जाए। उसने खुद सिमाॅन से रिश्ता तोड़ दिया। एक दिन कियारा एलेक्स से मिलने पुलिस स्टेशन आती है। उन दोनों को साथ देख के जैकलिन मनी मन दुखी होती है। उसे वह दिन याद आता है जब उसकी वजह से एलेक्स की कियारा से मुलाकात हुई थी। जैकलिन यही सोचती है कि काश उस वक्त कियारा एलेक्स से नहीं मिलती तो आज एलेक्स उसका होता। यहाँ एलेक्स कियारा को लेके वेडिंग ड्रेस लेने जाता है। जब कियारा ड्रेस पहन के बाहर आती है तो एलेक्स वहां नहीं होता। एलेक्स सीधा सिमाॅन के आर्मी के दोस्त से मिलने पहुंचता है। वह दोस्त बताता है कि सिमाॅन लड़कियों की तरह इमोशनल था, आर्मी के लिए बिल्कुल गलत। पूछने पर वह बताता था कि किसी ने उसे मर्द बनने के लिए कहा है। आर्मी के सीनियर बेनी, जैक और जिमी उसके नाजुक स्वभाव को लेके उसे हैरेस करते थे। उनसे संबंध बनाने के लिए वो उसे पीटते थे। जब भी मौका मिलता था वो उससे अपनी भूख मिटाते थे। हर रात सिमाॅन उनके अत्याचार सहन करता था। जब सब कुछ कंट्रोल के बाहर हुआ तो उसने खुद को गोली मार के सुसाइड करने की कोशिश की। अब आगे की स्टोरी सुजान बताती है कि बेनी का बाप पैसे वाला था तो उसने इस मैटर को दबाया और तीनों की कई और ट्रांसफर की। जैकलिन चीफ को बताती है कि सिमाॅन के अत्याचार वाली बात आर्मी रिकॉर्ड से निकाली गई। सुसाइड अटेम्प्ट से सिमाॅन बच तो गया मगर वो कोमा में चला गया। उसका चेहरा पूरी तरह बिगड़ गया। उसकी सिस्टर ने भी डिप्रेशन में सुसाइड करने की कोशिश की। बेटे की हालत की वजह से सिमाॅन की मां को दिल का दौरा पड़ा। मां के मौत ने चमत्कार किया। सिमाॅन कोमा से बाहर आया। उसके बाद वह गायब हुआ। जैकलिन की बातें सुनकर पुलिस चीफ इसी नतीजे पे पहुंचते हैं कि बेनी और जैक का मर्डर सिमाॅन ने बदले की भावना से किया है और अब जिमी को खतरा है। अपने दोस्त पे किए गए अत्याचारों की कहानी सुन के एलेक्स जवाब मांगने जिमी के पास पहुंचता है, मगर जिमी को कोई डर नहीं। वह बॉडीगार्ड्स के घेरे में रहता है। वह एलेक्स से कहता है कि हाँ, उसने सिमाॅन को हैरेस किया, उससे संबंध भी बनाए, मगर पुलिस या सिमाॅन उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकती। एलेक्स जिमी को मारने जाता है तो उसके बॉडीगार्ड्स एलेक्स की पिटाई करते हैं। जैकलिन एलेक्स से कहती है कि अगर वह इसी तरह बर्ताव करता रहा तो अपनी पुलिस की नौकरी से हाथ धो बैठेगा। यहाँ गेविन चीफ को बताता है कि हॉस्पिटल से भागने के बाद सिमाॅन पेरिस गया, मगर वो वहां क्यों गया किसी को पता नहीं। यहाँ फ्रस्ट्रेट होने के बाद एलेक्स कियारा के बुटीक पहुंचता है, मगर जब तक कि कियारा एलेक्स से मिलने बाहर आती है, एलेक्स को जैकलिन का फोन आता है तो वह कियारा से मिले बगैर वहां से चला जाता है। अब वह क्राइम सीन पे पहुंचता है जहां जिमी का मर्डर हुआ है। फोरेंसिक एक्सपर्ट बताता है इस बार मर्डर का तरीका अलग है, मर्डर कैंची से नहीं चाकू से किया गया है। जिमी के मर्डर से चीफ बौखला जाते हैं। जिमी की गर्लफ्रेंड बताती है कि जब वह नहाने बाथरूम गई उतनी देर में किसी ने जिमी का मर्डर किया। पुलिस को अब सिमाॅन पे शक है। तभी फोरेंसिक से एलेक्स को फोन आता है कि बेनी के नाखूनों में जो बाल मिले वह भले मर्द के हैं, मगर उसमें लड़कियों के हार्मोन्स ज्यादा मात्रा में पाए गए हैं। वह सुन के जैकलिन भी शॉक होती है। एलेक्स पुलिस चीफ से कहता है कि हम बेनी के मर्डरर को आदमी समझ के तहकीकात कर रहे थे, मगर वो कोई ऐसा आदमी है जिसने ऑपरेशन से अपना जेंडर चेंज करके लड़के से अपने आप को लड़की बना लिया है। मर्द ऑपरेशन करके इम्प्लांट के जरिए खुद को औरत तो बना सकता है, मगर नेचुरली अपने शरीर को औरत का शरीर नहीं बना सकता, क्योंकि उसमें क्रोमोसोम मर्द के ही रहते हैं। मर्डरर ट्रांसजेंडर है। एलेक्स की बातें सुनकर सभी शॉक होते हैं। पुलिस इस नतीजे पे पहुंचती है कि हो ना हो सिमाॅन ने अपना जेंडर चेंज किया है, मगर अब अगर वो लड़की बन गया है तो उसे पहचानना इम्पॉसिबल है, क्योंकि शरीर के साथ उसने अपना चेहरा भी बदला होगा। चीफ को लगता है कि डोना सिमाॅन हो सकती है, तो उसकी तहकीकात की जाए। अब जैकलिन फिर से बेनी के घर पहुंचती है जहां उसका मर्डर किया गया था। वहां उसे एक सीक्रेट दरवाजा मिलता है। वह दरवाजा क्लब के पेंट्री के जरिए बाहर जाने का शॉर्टकट होता है। पेंट्री में वह एक शेफ के हाथ कुकिंग सीजर देखती है। वह शख्स जैकलिन को देख के भागने की कोशिश करता है, मगर उसे पकड़ के पुलिस स्टेशन लाया जाता है। वह मिकी नाम का शख्स बताता है कि मर्डर की रात जब वह बेनी की रूम में पहुंचा तो वह मर चुका था। वह इसलिए डर गया क्योंकि उसका पहले भी क्रिमिनल रिकॉर्ड रह चुका है। वह किसी सिमाॅन को नहीं पहचानता। तो दूसरी ओर गेविन डोना के यहाँ पहुंच जाता है। वह चाहता है किसी तरह डोना का डीएनए सैंपल हासिल किया जाए। डोना के पासपोर्ट से उन्हें पता चलता है कि डोना पेरिस जाया करती है। तो अब डोना को इंट्रोगेशन के लिए पुलिस स्टेशन लाया जाता है। बेनी ने मरने के पहले डोना के नाम जिम और एक बड़ा अपार्टमेंट किया है। गेविन डोना से पूछता है कि क्या उसने अपना जेंडर चेंज किया है। गेविन की बातों पे डोना हंसती है और बताती है कि उसे वह सब करने की जरूरत नहीं, अगर वह मर्द भी होती तो भी दूसरे मर्द को आसानी से लुभाती, क्योंकि वह जानती है मर्दों को क्या चाहिए। मिकी डोना को पहचान लेता है क्योंकि वह उसकी नई मालकिन है। अब डोना के डीएनए सैंपल लैब भेजे जाते हैं। यहाँ सुजान को याद आता है कि वह बचपन में सिमाॅन को लड़की जैसा मेकअप किया करती थी, जो उसे पसंद नहीं था। वह फोन करके एलेक्स से कहती है कि उसी ने सिमाॅन को लड़की की तरह ट्रीट करके बुजदिल बनाया। वह अंदर से लड़की की तरह नाजुक बनता गया। एलेक्स को याद आता है कि हाई स्कूल में भी बाकी लड़के सिमाॅन को एलेक्स की गर्लफ्रेंड कहते थे। उन्हें लगता था कि उन दोनों में संबंध है। इस बात को सिमाॅन ने सीरियसली लिया और वह एलेक्स की तरफ अट्रैक्ट होता गया। सिमाॅन की फीलिंग को देख के एलेक्स और गुस्सा हो गया था। उसके हिसाब से प्यार सिर्फ एक मर्द और एक औरत के बीच होता है, किसी दूसरे मर्द के साथ नहीं। मगर सिमाॅन ये मानने को तैयार नहीं था, जिसकी वजह से एलेक्स ने सिमाॅन से दूरी बनाई। या गेविन चीफ को बताता है कि दो साल पहले सिमाॅन जब पेरिस से लौटा तो इमिग्रेशन डिपार्टमेंट ने उसे रोका था, क्योंकि उसका चेहरा पूरी तरह बदल गया था। मगर प्लास्टिक सर्जरी के पेपर्स दिखा के वह छूट गया। तो अब इमिग्रेशन डिपार्टमेंट पुलिस को सिमाॅन का नया चेहरा फैक्स करते हैं। तभी सीसीटीवी चेक कर रहे एलेक्स को बेनी के साथ उस अनजान किलर की कोई बात दिखाई देती है, जिससे वो पूरी तरह शॉक हो जाता है। यहाँ पुलिस भी फैक्स पे सिमाॅन का नया चेहरा देख के शॉक हो जाती है। किलर उनके आसपास था, मगर वो जान नहीं पाए वह कोई और नहीं बल्कि कियारा है। सिमाॅन ने प्लास्टिक सर्जरी के जरिए खुद को कियारा बनाया। कियारा के फ्लैशबैक से पता चलता है कि पेरिस से आने के बाद कियारा बना सिमाॅन अपनी सिस्टर सुजान से मिलने गया था। सुजान एलेक्स को कॉल करके बताती है कि सिमाॅन ने अपना जेंडर रिवेंज के लिए नहीं बल्कि तुम्हें पाने के लिए बदला है, क्योंकि तुम्हारे हिसाब से एक मर्द सिर्फ एक औरत से प्यार कर सकता है। इसीलिए सुजान चाहती थी कि एलेक्स सिमाॅन को ढूंढे ताकि वो उसकी फीलिंग समझ सके। यहाँ एलेक्स कियारा के पास पहुंचता है। कियारा सिमाॅन से कहती है कि मैं तुमसे झूठ तो नहीं बोलना चाहती थी, मगर दिल के हाथों मजबूर थी। किस्मत में हमारा मिलना लिखा था तो हम मिल ही गए। मैं तुम्हारे पास आ गई और अपने आप को भूल गई, झूठ को सच बना के बैठी। एलेक्स गुस्से से कहता है कि तुम्हें ऐसे कैसे लगा कि जेंडर बदलने से मैं तुमसे प्यार करने लगूंगा। तुमने जो किया वह धोखा है। तुमने रिवेंज उन लोगों से नहीं मुझसे लिया है। कियारा उसे बताती है कि अगर ऐसा है तो नींद में तुम सिमाॅन का नाम क्यों लेते हो, सोते जागते उसके बारे में क्यों सोचते हो, क्योंकि तुम भी कहीं उसकी तरफ अट्रैक्ट हुए हो। मैंने उन लोगों को मारा क्योंकि उनकी वजह से न चाहते हुए भी मुझे लड़की बनना पड़ा। अपने सपनों को चकनाचूर हुआ देख एलेक्स बौखला जाता है। एक फीलिंग उसे सिमाॅन से दूर करना चाहती थी तो दूसरी उसे कियारा के पास खींच रही थी। मानो वह भी सच्चाई भुला के कियारा के बाहों में जाना चाहता है। यहाँ ये भी पता चलता है कि सिमाॅन यानी कियारा ने सिर्फ बेनी और जैक को मारा था, मगर सिमाॅन पर हुए अत्याचार को सुनने के बाद एलेक्स ने जिमी को उसके घर जाके मार डाला। इस बात को जैकलिन पहले ही जान गई थी जब उसे जिमी की लाश के पास एलेक्स का लाइटर मिला था। यहाँ पुलिस कियारा को अरेस्ट करने उसके घर की तरफ निकलती है। एलेक्स कियारा को भाग जाने के लिए कहता है। वह उससे कहता है कि अगली बार मिलोगी तो प्यार मत करना। कियारा उससे कहती है कि सच्चा प्यार बुरा नहीं होता, अपनी फीलिंग को दबाना बुरा होता है। अब कियारा सड़क के बीच खड़ी होके सुसाइड करने की कोशिश करती है तो एलेक्स उसे बचाता है। दोनों पुलिस से बच के भागने लगते हैं तो पुलिस उनका पीछा करने लगती है। काफी लंबी चेस के बाद एलेक्स और कियारा दोनों एक ब्रिज के डेड एंड पे पहुंच जाते हैं। पुलिस की कार उन्हें चारों तरफ से घेर लेती है। एलेक्स और कियारा जान जाते हैं उनकी जगह इस दुनिया में नहीं है। उनके प्यार को यह दुनिया कभी स्वीकार नहीं करेगी। उनके फीलिंग्स को कोई नहीं समझ सकता।
ॲलेक्स तेजी से बाइक को ब्रिज से नीचे गहरे पानी में झोंक देता है। पानी में दोनों एक दूसरे की बाहों में समा जाते हैं। ब्रिज पे खड़ी जैकलिन ॲलेक्स का लाइटर जला के उसे श्रद्धांजलि देती है। सचमुच प्यार को समझना नामुमकिन है। मूवी यहाँ खत्म होती है। दोस्तों, एक्सप्लेनेशन अच्छा लगा हो तो प्लीज़ जैसे देखते हो वैसे सब्सक्राइब भी कर देना, बहुत फर्क पड़ता है। तो फिर मिलेंगे नई मूवी के साथ। Thanks for watching.